Hello guys, welcome back to Be the Topper. This is unit 9 setting goals and आज के इस video में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं आपके एक्सरसाइज के Solution. एंड गाइज अगर आप लोगों के पेपर जैसे कि आने वाले होंगे तो अगर आपको चाहिए कि मैं आपके लिए पूरा टर्म टू का एक वन शॉट video बना दूं जिसमें मैं आपको पूरा टर्म टू बता दूं, तो एक बार मुझे कमेंट कर देना। अगर आपको इस तरीके का video चाहिए तो डेफिनेटली मैं ऐसा वीडियोस बना सकती हूँ। मतलब थोड़ा सा टाइम लग जाएगा, बट जब तक आपके एग्जाम अगर होंगे तो हो सकता है मैं आपको ऐसा video दे दूँ, तो आपको बहुत हेल्प हो जाएगी उससे। एंड चलो अब शुरू करते हैं अपना आज का जो Solution है। ये चैप्टर I hope यार आपने अच्छे से पढ़ लिया होगा। अगर बुक से पढ़कर समझ में ना आया हो तो वीडियोस देख लेना, प्लेलिस्ट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी, तो अच्छे से थरो हो जाना अपनी प्रिपरेशन के साथ में, ठीक है। तो ये चीज़ें आपके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी हैं। तो यार सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे अपने सेल्फ टेस्ट क्वेश्चन। सबसे पहला हमारा चूज the correct answer. इसमें देखो यार सबसे पहला जो है हमारा goals can be defined as things we want to dash in life. Goals कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो हम चाहते हैं लाइफ में क्या करना, अचीव करना। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा अचीव। सेकंड पे आते हैं goals help us to be dash and work out a plan to achieve them. Goal जो होते हैं हमें हेल्प करते हैं एक चीज़ करने में एंड जो हमारा पूरा प्लान होता है वो वर्कआउट करने में, ताकि हम अपने गोल्स को अचीव कर सकें। तो वो क्या चीज़ होती है, तो वो होती है फोकस्ड, ठीक है। अपने थर्ड पे आते हैं goals are to be supported by proper dash. जो गोल्स होते हैं अगर आप कंप्लीट करना चाहते हैं उनको, if you want to achieve them, तो उसके साथ एक क्या होना चाहिए, प्रॉपर, एक प्रॉपर प्लान होना चाहिए। फोर्थ पे आते हैं dash goals are always achieved. ऐसे गोल्स हमेशा अचीव हो जाते हैं, तो वो कौन से गोल्स होते हैं, स्मार्ट गोल्स। एंड स्मार्ट का जो फुल फॉर्म है ये आप मुझे कमेंट्स में लिख के बताओ कि स्मार्ट का क्या फुल फॉर्म है। एंड गाइज अगर आप कहोगे तो डेफिनेटली मैं वो सारे क्वेश्चन भी करा दूंगी आपको जो कि मैंने आपको नहीं कराए हैं, जो कि आपके सब्जेक्टिव आने वाले हैं, तो डेफिनेटली मुझे बताना, ठीक है। फिफ्थ है हमारा goals come from your dash. जो गोल्स होते हैं वो कहाँ से आते हैं, तो जो भी हम लाइफ में गोल्स बनाते हैं वो हमारी वैल्यूज से आते हैं। सेकेंड पे आते हैं fill in the blanks. Fill in the blanks में हमको भाई यहाँ पे जो फिल इन the blanks हैं वो भरने हैं। तो सबसे पहला, if a goal has to be achieved it has to become part of our dash. यहीं पर डैश होना चाहिए। अगर आप किसी गोल को अचीव करना चाहते हो वो आपके डैश का पार्ट होना चाहिए। किसका पार्ट होना चाहिए, आपके प्लान का पार्ट होना चाहिए। सेकंड क्या होता है, goal should be dash and not general. Goal जो होता है हमारा वो डैश होना चाहिए, जनरल नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पर आएगा आपका स्पेसिफिक। जो आपका जो भी आप गोल बना रहे हो लाइफ में वो हमेशा स्पेसिफिक होना चाहिए, कभी भी जनरल सा गोल आपके पा-, आपके पास नहीं होना चाहिए। एंड अगर यहीं पर बात करें गोल्स के जैसे हम बात करें तो जब ये चैप्टर में पढ़ा रही थी तब भी मैंने आपको बताया था एंड अब भी मैं आपको बता रही हूँ गाइस, अभी आप class -9 में हो, अपने ही लिए गोल बनाओ, है ना, कितना लाना है कितना पढ़ना है, एंड मेहनत से अपनी पढ़ाई को शुरू कर दो। अब थोड़ा सा टाइम ही बचा हुआ है टर्म टू में एंड आपके एग्जाम या तो हो रहे होंगे या फिर मतलब होने लग रहे होंगे, तो कुछ दिनों बाद आपके एग्जाम शुरू हो ही जाएंगे। तो यार अभी थोड़ी सी मेहनत कर लो, बाद में तो देख ही लिया जाएगा, सारी मस्ती इंजॉय कर लेना। एंड अभी थोड़ा सा अपनी पढ़ाई पर थोड़ा सा ध्यान दे लो।
थर्ड पे आते हैं, a goal statement should consist of dash key element. जो भी हमारी गोल स्टेटमेंट होती है उसके अंदर कुछ की एलिमेंट्स होने चाहिए। तो वो कई एलिमेंट जो होते हैं वो हमारे फाइव की एलिमेंट्स होते हैं एंड वो क्या होते हैं ये आप मुझे कमेंट्स में बताओ, ठीक है। वो क्या होते हैं फाइव की एलिमेंट जो कि आपको बुक में मिल जाएंगे। अभी मैंने जब आपको चैप्टर को स्क्रॉल किया था तो आपको दिख गए थे वहाँ पे, ठीक है। या फिर अपनी बुक उठाओ, देखो एंड कॉमेंट करके मुझे बताओ। फोर्थ है आपका, when we figure out that our goals are becoming difficult we must look at dash our goal statement. जब हमारे, हमें पता चल जाता है कि भाई जो गोल्स हैं उनको अचीव करना थोड़ा सा मुश्किल हो रहा है, तो हमें क्या करना चाहिए, जो हमारी गोल स्टेटमेंट होती है उसको हमें रिविजिट करना चाहिए, उसको रिवाइज करना चाहिए। कहीं ऐसा तो नहीं हो गया कि जो हमारी गोल स्टेटमेंट है या जो गोल्स हमने बनाए हैं वो इतने अजीब है कि हम मतलब हमारे कोई सूट नहीं कर पा रहा कि उसको हम कैसे अचीव करें। इसीलिए जो हमारी गोल स्टेटमेंट होती है उसको हमें बार बार उस पर जाना चाहिए और उसको देखना चाहिए कि भाई इतना कर लिया, ये नहीं हो पाया तो क्यों नहीं हो पाया, ये सारी चीज़ें। फिफ्थ पे आते हैं, goal should be set as a dash statement. जो गोल्स होते हैं वो कैसी स्टेटमेंट की तरह सेट किए जाने चाहिए, एक पॉजिटिव स्टेटमेंट की तरह वो हमेशा सेट किए जाने चाहिए, ठीक है। अपने थर्ड पे आते हैं हम, मैच द फॉलोइंग। यहाँ पे ये बहुत ही सिंपल है, मैच द फॉलोइंग में आपको सबको बताना है स्पेसिफिक के लिए क्या होगा, मेजरेबल के लिए क्या होगा, अचीवेबल के लिए, रियलिस्टिक के लिए, टाइम बाउंड के लिए। तो सबसे पहला जो हमारे पास स्पेसिफिक है, जो गोल स्पेसिफिक होता है वो जनरल नहीं होना चाहिए। इसका आ जाता है आपका ये वाला पहला, यहाँ पर आएगा should not be general. Measurable क्या होता है, मेजरेबल वो होता है जब हम ये बता सके कि भाई अब इतने टाइम में हमने ये जो गोल है आपका वो अचीव कर लिया है, ठीक है। अचीवेबल क्या होता है, अचीवेबल मतलब कि जो चीज़ें हमारी लिमिट्स के अंदर होती हैं, जो हमारा थर्ड ये वाला बनता है जो कि इसका, अ, पहला है, it should be within our means, हमारे मीन्स के अंदर वो चीज़ें आनी चाहिए। फोर्थ क्या होता है कि भाई जो रियलिस्टिक चीज़ होती है वो आपके रिसोर्सेज पर बेस्ड होती है, जो चीज़ आपके पास है, based on resources available to us. जो टाइम बाउंड होता है वो क्या है, to be completed within time frame. ये है हमारा फिफ्थ कि भाई जितना टाइम फ्रेम हमें दिया गया है इस गोल को अचीव करने के लिए, कंप्लीट करने के लिए, हमें उतने टाइम में ये चीज़ को कंप्लीट करना ही करना है। तो यार अब आ जाते हैं अपने फोर्थ क्वेश्चन पे, ट्रू और फॉल्स। एंड यहाँ पर जो सबसे पहला है हमारे पास, short term goals are dependent of long term goals. जो शॉर्ट टर्म गोल्स होते हैं क्या वो लॉन्ग टर्म गोल्स के डिप-, के ऊपर डिपेंडेंट होते हैं? तो भाई ऐसा नहीं होता। जो लॉन्ग टर्म गोल्स होते हैं उनको हम छोटे छोटे गोल्स में डिवाइड करते हैं एंड जो लॉन्ग टर्म गोल होता है वो डिपेंडेंट हो जाता है शॉर्ट टर्म गोल्स के लिए। दूसरे पे आते हैं, a statement I will save rupees two thousand is an good exam is a good example of smart goal. क्या जो एक स्टेटमेंट है कि भाई मैं दो हज़ार रुपये बचाऊंगा, क्या ये एक अच्छा एग्जाम्पल है स्मार्ट गोल का? तो नहीं भाई, ये अच्छा एग्जाम्पल नहीं है क्योंकि इसमें कोई टाइम नहीं है, कोई लिमिट नहीं है, कुछ भी नहीं दे रखा इसमें कि भाई कब बचाएगा, कितने बचाएगा, क्यों बचाएगा, कैसे बचाएगा, कुछ भी उसने नहीं बता रखा, बस उसने सिर्फ जनरली ऐसी बात बोल दी एंड ये स्मार्ट गोल बिल्कुल भी नहीं है। Third, goals come from your values. जो गोल्स होते हैं वो वैल्यूज से आते हैं, तो भाई ये वाला जो स्टेटमेंट है ये ट्रू है।
फोर्थ पे आते हैं, goals have to be time bound. तो गोल्स हमेशा टाइम बाउंड होने चाहिए, ये स्टेटमेंट भी ट्रू है। गोल्स का एक टाइम होना चाहिए कि भाई कौन सा गोल हमें कितने टाइम में अचीव करना है। फिफ्थ क्या है हमारा, a goal statement consist of 3 key elements. अभी मैंने आपको बताया था फिल इन द ब्लैंक्स में कि जो गोल स्टेटमेंट होती है वहाँ पे 5 की एलिमेंट्स होते हैं, नॉट 3 की एलिमेंट्स। तो ये जो स्टेटमेंट है ये फॉल्स है। तो यार आज की वीडियो के लिए सिर्फ इतना ही। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो लाइक कर देना, अगर चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना। और अगर आपको ऐसे वीडियोस और भी चाहिए जो कि ये वाला जो क्वेश्चंस आपकी स्क्रीन पर अभी आपको दिख रहे हैं, लाइक दीज क्वेश्चंस, अगर आपको इनके आंसर चाहिए तो भी मुझे कमेंट करो। मैं डिटेल में इसके पूरे पावर पॉइंट पे प्रेजेंटेशन वगैरह बना के आप लोगों के साथ इनके आंसर शेयर करूँगी एंड आप लोगों को भी हेल्प हो जाएगी। तो कॉमेंट करना अगर चाहिए होगा तो, ठीक है। तो thanks for watching, bye bye.